आज हम इस वीडियो में एक्सरसाइस 15.1 एमेल अगरवाल मैच्स क्लास 9 का कॉश्चन नंबर 4 करेंगे 4 है हमारा calculate the length of the cord which is at a distance of 6 cm from the center of a circle of diameter 20 cm तो सबसे पहले तो यहाँ पर डायमीटर अगर 20 लिया हुआ है तो हम तो से डिवाइड करके radius में convert कर लेंगे तो radius जो हो जाएगी वो 10 हो जाएगी तो यह भी जो आएगी radius को 10 cm आ गई अब यहाँ पर है calculate the length of the cord, cord हो गई यह भी 6 cm from the center, 6 cm से हो गई और यह OM जो हो एक perpendicular draw कर दी है 6 cm का तो यह दूरी हो गई एक cord की निकालनी है length of the cord हमें AB की length निकालनी है निकालना हमें क्या है AB की length ठीक है अब उसके लिए क्या करेंगे कि यह जो ट्राइंगिल है हमारा OAM इन ट्राइंगिल OAM बाइ पाइफोगोरस चोरम यहां पर पाइफोगोरस चोरम करना हैंगे यह क्या हो जाएगा हमारा hypothesis का square AO का square equal to AM का square प्लस OM का square इस ट्राइंगिल फीक है AO क्या है यहां पर 10 का square equal to AM हमें निकालनी है और OM हमारी 6 का square यह 100 हो गया यह AM का square हो गया यह 36 हो गया यह गूम के आगया इतर ट्रांस्पोज हो के तो minus 36 हो गया AM का square यह आया 64 equal to AM का square root लग गया 8 into 8 करके 8 cm निकल कर आगई AM की value यानि कि जो यह AM निकल कर आया हो 8 cm निकल कर आया हमें लेंध निकालनी है AB की ठीक है न अब यहां पर AB जो है वो 2AM के बराबर है यानि कि पूरी AB जो है वो 2AM के बराबर है कैसे क्योंकि AM equal to MB है AM equal to MB because M is a midpoint ठीक है क्योंकि जब यह O से हमने center से एक perpendicular draw करा तो यह जो है वो आकर इसको line को AB को बाइसेक कर दिया तो बाइसेक करने से जो है वो AM equal to BM हो गई या फिर AB equal to 2AM हो गई अब आवारी AM की जो है वो value क्या निकल कर आए AM की 8 तो 2 into AM की जगा 2 into 8 करने के तो AB is equal to 16 cm निकल कर आ जाएगी तो यह हमारा answer आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें ठैंक यू